आप सब उमीद करती हूं आप सब खैरियस से होंगे आप सब जहां पर भी हो आप सब को अपने हिवज़ों अमान में रखे और धेर सारी खैरों वरकते दे और वेलकम है आपका मेरे किचन में और आज मैं अपने किचन में आप लोगों के लिए बना रही हूं दो मिठाई की जो कि हम बिना गैस जलाए बनाएंगे और बहुत ही क्विक और बहुत ही आसानी से और कम चीजों में बन जाने वाली मिठाई है और बहुत ही टेस्टी बन करके तयार होती है तो आज हम बनाएंगे नारियल के लड़ू और ओरियो बिसकिट के पेड़े जो कि बहुत ही टे देख लेते हैं इसमें क्या-क्या चीज़े जाएंगी बिस्मिलाय रह्माने रहीम तो देखिए हमारे पास यह ओरियो बिस्किट मैंने ले लिए है और यह डेसिकेटड कोकोनेट है यह 100 ग्राम है और यह थोड़ा सा मैंने ले लिया है कोटिंग के लिए यह ग्रीन फूड कलर है और यह थोड़े से पिस्का मैंने काटे हैं गामिशिंग के लिए और यह कंडेंस मिल्क है और यह थोड़ा सा मिल्क पॉडर है वाजन दो मिठाईया बनाएंगे और बिना गैस जलाए बनाएंगे तो चली बनाना शुरू करते हैं सबसे पहली मिठाई तो दिखिए मैंने एक यह बॉल ले लिया है और इसमें हम कंडेंस मिल्क डालेंगे पहले थोड़ा ही डालेंगे और जोड़े पड़े की तो और डालेंगे और इसमें थोड़ा सा डालेंगे ग्रीन फूड कलर इसमें मिक्स कर लेंगे ताकि हमारे लड़ू ग्रीन कलर के बड़े आप अपने मन पसंद कोई सा भी कलर डाल सकते हैं और आप चाहें तो इसे वाइड भी बना सकते हैं लेकिन मुझे कलर थोड़ा अच्छा रगता है इसलिए मैं इसमें फोड़ा सा ग्रीन कलर डाल दिया और इसे मिक्स कर लेंगे इसे हाथों से मिक्स कर लेंगे इसकरा से कंडेंस मिल्क मीठा होता है तो इस वज़े से मैं इसमें शुगर आइड नहीं कर दीन हूं अगर आप एड करना चाहें तो आप इसमें थोड़ी सी शुगर भी इसी वी एड़ कर सकते हैं और हम इसके लड़ू बाम तर देखेंगे कि इसके लड़ू बन रहे हैं तो इस तरह से लड़ू बन गया है और यह जो पोकोनेट का इसमें हम इसे पोट कर लेंगे इस तरह से तो देखें कितनी क्विक यह मिठाई बन करके तयार हो जाती है इसी तरह से हम सारे लड़ू बना लेंगे नामने गैस जलाई नामने कुछी जयादा तयारी करी बहुत Thomas a nice एक बहुत ही टेस्टी मिठाई बन करके तैयार हो जाती है बहुत आsam offenses से इसे अपने गर में बना सकते सा इस negator कर लेंगे और इसी तरह से सारे लड्डू को मैं बना करके तयार कर लोंगे तो दिखे हमारे लड्डू बन गए हैं और इसे थोड़े से पिस्तो से मैं गार्निश करूंगी और बहुत ही आसानी से 10 मिनट में यह लड्डू बन करके तयार हो जाते हैं तो आप उपने घर में यह लड्डू जरूर बनाईए और दूसरी मैं आपको ओरियो बिस्किट से बेड़े बनाने की रेस्पी दूंगी तो दिखे हमारे लड्डू बन करके तयार हो गया है और अब हम चलते हैं अपनी दूसरी रेस्पी की तरफ यह ओरियो बिस्किट है और इसे हम मिक्सर में इसी तरह से ग्राइंड कर लेंगे तो दिखे मैंने ओरियो बिस्किट को पीस करके ले लिया है और अब हम इस बावल में इससे ट्रांसफर कर देंगे बहुत ही टेस्टी पेड़े बन करके यह त्यार होते हैं और बहुत कुईक बन जाते हैं बिना गैस जलाएं और इसमें हम डाल देंगे यह मिल्क पाउडर यह optional है अगर आप डालना चाहिए तो डालने इससे थोड़ा सा टेस्ट और इन्हेंस हो जाता है थोड़ा और टेस्टी हो जाते है और इसमें हम डालेंगे condensed milk और इसे अच्छी तरह से mix कर लेंगे इस तरह से mix कर लेंगे थोड़ा सा condensed milk मुझे कम लग रहा है थोड़ा सा और डालेंगे इसे अच्छी तरह से mix कर लेंगे तो देखे मैंने इसे अच्छी तरह से mix कर लिया यह एक डो की फर्म में आ गया और आप हम इसके पेड़े बनाएंगे तो चली अब इसके पेड़े बनाते हैं थोड़ासा portion लेंगे और उसे हाथों से गोल करेंगे और इस तरह से अलका सा प्रेस कर देंगे और इसे रखते जाएंगे इसी तरह से सारे पेड़े बना लेंगे इस तरह से देखिए ऐसी ही सारे पेड़ों को बना करके हम तयार कर लेंगे और आपको दुड़ा बहुत ही इंदर बनाने कुंसा कि समय कल18 मतारी देखिए तो आप इसी मेथट से अपने घर में बनाएं, अपनी फैमिली, अपने बच्चों को खिलाएं और खुश करें और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज मेरे चाइनल को सस्क्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें फैमिली और फ्रेंड्स आपके सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है और कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर लिखे कि आपको मेरी रेस्पी कैसी लगी आप सब जहां भी हो आप सब को अपने हिवज़ों अमान में रखे धेर सारी खैरों वरकते दें खुशिया दे और मेरे लिए भी दुआ करिए मैं आप लोगों के लिए दुआ करती हूँ और मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में नेक्स रेस्पी के साथ अल्ला हाफिज